Hello everyone, hello dear students, welcome to ATP star Kota. तो बच्चों कल JEE Main 2023 का पहला अटेम्प्ट स्टार्ट हो रहा है। तो सबसे पहले आप सभी को क्या करना है, फुल जोश में लाइक करना है, क्योंकि आप सभी फोड़ के आने वाले हो, अच्छा करने वाले हो। एक बात हमेशा कही जाती है, the thing on which you focus magnifies. यानी इस समय अगर आप अपनी स्ट्रेंथ्स पे फोकस करते हो बच्चों तो वो मैग्नीफाई होती है, अगर वीकनेस पे फोकस करते हो तो वीकनेस मैग्नीफाई होती है। तो आप खुद ही डिसाइड कर लो कि भैया किस चीज़ पे फोकस करना चाहिए। नेचुरली अपनी स्ट्रेंथ पे फोकस करना चाहिए। यानी जो आपने नहीं किया है या जो आपसे नहीं हो पाया है उसके बारे में इस समय रोने का या परेशान होने का वक्त बिल्कुल नहीं है बच्चों। जो भी हमारे पास समय मिलने वाला है ये तीन घंटे का गेम है। इस तीन घंटे के गेम के अंदर जितने भी सवाल आप मैक्सिमम सही कर सकते हो ये मैटर करता है, इसके अलावा और कुछ भी मैटर नहीं करता है। अब now the point is, ये करने के लिए इस समय सही माइंडसेट, हाई वाइब्रेशंस बहुत जरूरी है। हाई वाइब्रेशंस के लिए बच्चों, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप ये वीडियो देख रहे हो, ये वीडियो देखने के अलावा भी हम कुछ अस्त्र शस्त्र आपको इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं, जिसकी हेल्प से आपका माइंडसेट बहुत ही अमेजिंग रहने वाला है बच्चों, और उसके बाद आप एग्जाम में फोड़ने वाले हो। तो सभी के सभी पूरी टीम ATP star Kota के लिए, खुद के लिए लाइक करिए, आपको एग्जाम फोड़ना है बच्चों, you will do it, है ना, you will do it. तो आप सभी को कमेंट सेक्शन में लिखना है I will do it, है ना, सभी को लिखना है। ये पॉजिटिव एफर्मेशन बच्चों बहुत जरूरी होती है। अगर आप यहां पे लिखोगे यानी आपका बिलीफ जो है वो प्रूव होगा कि yes you will do it, right. तो सभी कमेंट सेक्शन में बताइए। अब एक एक करके सूर्य सर, अमित सर भी आपको कुछ कुछ बताने वाले हैं, क्योंकि आप जानते हो जैसे कि पूरी टीम ATP star Kota के पढ़ाए हुए बच्चे जो हैं वो फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, मैथमेटिक्स में हंड्रेड हंड्रेड परसेंटाइल ला चुके हैं, राइट। तो इस समय सूर्य सर बच्चों को आप क्या बोलना चाहेंगे?
सर इस पॉइंट ऑफ टाइम पे बच्चे का जो माइंडसेट है, है ना, वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा भाग दौड़ में लगता है। उसको ये लग रहा है कि यार मैं क्या कवर अप कर लूँ, क्या कवर अप ना कर लूँ। इस चक्कर में वो क्या करता है सर, बहुत ज़्यादा मेसी सी पढ़ाई करेगा, मतलब एक चैप्टर इधर से उठाएगा, दो चैप्टर उधर से उठाएगा, और पढ़ते पढ़ते उसको पता ही नहीं चलेगा कब रात के दो बज चुके हैं, ढाई बज चुके हैं, तीन बज चुके हैं। मतलब ऐसा लगेगा कि पूरी दो साल की पढ़ाई उसने आज रात ही करनी थी, राइट। तो मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा बेटा, अगर तूने आज अपनी स्लीप साइकिल ख़राब करी, कल तेरा एग्जाम के अंदर कॉन्फिडेंस उसी हिसाब से, उसी प्रपोर्शन में गिरने वाला है। हो सकता था अगर कोई सवाल तू बना लेता तो उसकी एक्यूरेसी भी तेरी बीस से तीस परसेंट गिर जाएगी अगर तेरी स्लीप साइकिल सही नहीं है। क्योंकि एक्चुअली होता है क्या विनीत सर, स्लीप अगर ठीक से नहीं ली है तो फोकस ऑटोमेटिकली डिस्टॉर्ट हो जाता है, है ना। और ये बहुत बड़ा गेम चेंजर होने वाला है। सोचो, एक तो ऐसे ही इतना कंपटीशन, मतलब पहला अटेम्प्ट है तो कंपटीशन थोड़ा कम ही है मतलब रिलेटिवली, तो उसके ऊपर से भी अगर आपने इस चीज़ का बेनिफिट नहीं उठाया, आप प्रॉपर स्लीप लेके नहीं गए, तो फिर आपको दिक्कत हो जाने वाली है एग्जाम के अंदर। ये तो पहला पॉइंट हो गया।
दूसरा पॉइंट है, जो भी आपके एग्जाम के सेंटर्स हैं बेटा, मेक श्योर करें कि आप पहले से ही उन सेंटर्स के बारे में जान लें। ऐसा ना हो कि आप सेंटर पर लेट पहुंच रहे हो, हड़बड़ी में पहुंच रहे हो, आपको सेंटर पे जाने की होड़ पड़ी हुई है, in spite of having a calm brain. ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जब तक दिमाग में तेरी शांति नहीं होगी बेटा, है ना, तब तक तू अच्छा एग्जाम में परफॉर्म नहीं कर पाएगा। सो, ऐसा ना हो कि एग्जाम में पहुंचने के बाद, पेपर देने के बाद आपको एक काश फील हो कि काश सही से सो लिए होते या फिर काश सही टाइम पे एग्जाम में आ गए होते, राइट। तो मेक श्योर करें आप ये दोनों मिस्टेक्स ना करें। बाकी अब अमित सर आपको बताएंगे।
तो उससे पहले मैं कुछ ऐड करना चाहता हूँ आपकी बातों पे ही, जैसे कि एग्जामिनेशन सेंटर की अगर हम बात करें बच्चों, तो पहले से अगर विजिट कर पाओ तो और भी अच्छा रहेगा, क्योंकि देखो जो एनवायरनमेंट होता है ना एग्जाम के आसपास सर, जब हम वहाँ पहुँचते हैं, वैसे अमित सर ये पॉइंट बोलना चाह रहे थे पर मैंने ही बोल दिया है, है ना। तो जैसे कि आसपास का जो माहौल होता है ना एग्जाम के आसपास, तो क्या होता है जब हम पहली पहली बार नई सराउंडिंग्स में होते हैं तो हम एकदम से थोड़ा अनकंफर्टेबल से हो जाते हैं, तो इससे हमारी एंग्जाइटी और बढ़ जाती है। तो अगर पहले से ही वहाँ पर जाके थोड़ा कुछ half an hour type spend कर लोगे तो it will become easier. दूसरी बात, आपको एकदम से सरप्राइजेज नहीं मिलेंगे। जैसे कि मान लीजिए कई बार क्या होता है, कोई, अ, सेंटर आपके पास होता है, 5 किलोमीटर 6 किलोमीटर भी होता है, हो सकता है, लेकिन असल में मान लीजिए टाइम बहुत लगने वाला है, आपको पता ही नहीं है कि उस समय कितना टाइम लगेगा, तो it will be much better कि आप पहले से ही सेंटर को विजिट कर पाओ।
आज, आज ही कर लें इनफैक्ट।
आज ही, वही पहले से मतलब सर आज ही, और क्या <laughs> आज ही विजिट कर लो बच्चों। उसके अलावा एक और बात आपको बताना चाहूंगा, गेम पहले 30 मिनट का सबसे इंपॉर्टेंट होता है। पेपर में पहले 30 मिनट में अगर आपने कई सारे सवाल बिल्कुल सही कर लिए तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत अप जाएगा। लेकिन पहले 30 मिनट में ही अगर आप फॉर एग्जांपल क्वेश्चन को पढ़ते ही रहे, ओवर थिंकिंग करते रहे, कुछ सवालों में अटक गए तो परेशान हो जाओगे। इसलिए शुरुआत के कुछ क्वेश्चन सेलेक्ट करके जल्दी से उनको निपटाना और सही करना बहुत ज़रूरी है। तो इसका बिल्कुल, तो इसका मैं हैक सर बच्चों को बताना चाहता हूं कि भाई कुछ चैप्टर्स होते हैं जिनसे क्वेश्चन आते ही हैं, जैसे कि केमिकल बॉन्डिंग है, तो केमिकल बॉन्डिंग के कुछ टॉपिक्स हैं जैसे कि, अ, shape, hybridisation, structure and molecular orbital theory.
Start with your favourite topics
Question आना लगभग फिक्स है इस चीज़ से। कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में आप सभी जानते हो यही सिमिलर कॉन्सेप्ट पे प्लस आइसोमेरिज्म आईयूपीएसी से क्वेश्चन आने के बहुत हाई चांसेस हैं। तो इस तरह के कुछ आपके फेवरेट टॉपिक्स जो आपने पहले से किए हुए फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, मैथमेटिक्स में, उन कुछ पर्टिकुलर टॉपिक्स को ये मान लीजिए 8 से 10 सवाल जिनसे आपके हो जाएं पर्टिकुलर, अब उनको ही फोकस करो। अब से लेके एग्जाम तक सिर्फ उन पे ही फोकस करो, बाकी की पॉइंट्स भी रिवाइज कर सकते हो लेकिन मेनली इन पे ही फोकस करो। अब एग्जाम जब आपके सामने स्क्रीन में क्वेश्चन आ जाएंगे तो खट से सबसे पहले उन 8 से 10 क्वेश्चन या 15 क्वेश्चंस को टारगेट कर लो। हो सकता है लगभग 30 मिनट में वो जो क्वेश्चंस थे खट से आपसे हो जाए, राइट। जैसे कि कुछ मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस भी सर आते हैं कई बार, जैसे मेटलर्जी के ओर्स हो गए या कुछ ऐसे पार्ट आते हैं जो मेमोरी बेस्ड आते हैं। अब खट से बच्चे ने एग्जाम देखा और वहां पे वो उसने याद किया हुआ था, खट से सवाल हो गए उससे, तो पता है 30 मिनट में अगर आपका कॉन्फिडेंस अप रह गया बच्चों, तो ये मान लीजिए आप गेम ऑलमोस्ट जीत गए हो। Over to you Amit sir.
तो देखो बच्चों, सारे, काफ़ी सारी बातें आज आपको क्या करना है, कल क्या करना है पेपर से पहले वो सर ने बता दी है। तो एक पेपर के दौरान आपको क्या कर सकते हो वो हम आपको इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाले हैं। और मैथ्स में तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी चीज़ होने वाली है। कई बार आपके साथ में ऐसा होता होगा कि जब आप पेपर स्टार्ट करते हो तो स्टार्टिंग के एक क्वेश्चन नहीं बन रहा, दो नहीं बन रहे, तीन नहीं, लगातार चार पाँच क्वेश्चन जो वो बनते ही नहीं है, और उसी से आपका आगे का जो टाइम है वो भी काफ़ी वेस्ट हो जाता है, आपका कॉन्फिडेंस जो वो वहीं पर हिल जाता है। लेकिन एक्चुअल में इसमें आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कई बार क्या होता है एग्जामिनर का माइंडसेट जो वो भी यही होता है, मतलब वो सिर्फ और सिर्फ आपका नॉलेज चेक नहीं करना चाहते। कई बार आपका एग्जाम में टेम्परामेंट कैसा है वो चीज़ें भी आपकी वहाँ पे चेक होती है। तो हो सकता है, और ये मैथ्स में मैंने बहुत सारे पेपर में ऑब्जर्व किया कि स्टार्टिंग में क्वेश्चन जो थोड़े से डिफिकल्ट होते हैं, तो जैसे ही आपके साथ में ये वाली चीज़ होना स्टार्ट होगी, लगातार क्वेश्चन बन ही नहीं रहे, तो वहां पे आप 10 सेकंड का आराम से पॉज लीजिए, थोड़ी सी गहरी सांस लो और पेपर को दोबारा से रिवर्स साइड से जो वो स्टार्ट कर दीजिए। आप जैसे लास्ट हो सकता है आप ऑब्जेक्टिव वाले जो क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन उससे स्टार्ट कर दो, या फिर जो न्यूमेरिकल टाइप के क्वेश्चन है उनको एक बार पहले सोल्व करने के बाद में दोबारा से जब आप पेपर स्टार्ट करोगे तो हो सकता है कि जो क्वेश्चन आपसे पहले नहीं बने थे वो भी अब जो बनना स्टार्ट हो जाए। ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है और एग्जाम में बिल्कुल काम रहे। जो चीज़ें आपने पढ़ी हैं वही सब आने वाला है, कुछ भी नया नहीं है। जो मॉक टेस्ट आपने दिए हैं, जिस टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आप लगातार एक साल से कर रहे हो, वही क्वेश्चन बच्चों पूछे जाने वाले, कुछ भी नया नहीं होने वाला।
इसी में मैं एक बात ऐड करना चाहूंगा, सर की बात से याद आया मुझे कि कुछ नया नहीं होने वाला। बच्चों को सर ऐसा लगता है कि हमारे टाइम पे कुछ अलग ही क्रांतिकारी पेपर आने वाला है, यानी हमारे साथ कुछ ऐसा होगा कि हमारे साथ ही कुछ खास होता है।
हाँ हाँ, ये होता है, बिल्कुल होता है। हाँ, मतलब मतलब ये होते ही है कि यार नब्बे सवाल ऐसे ऐसे आ जाए, हमने कभी पढ़े ही नहीं है, कभी देखे ही नहीं है इस टाइप की, तो क्या करेंगे,
तो तो ऐसा लगता है यार, ऐसा चमत्कारी पेपर नॉर्मली नहीं आता है, ठीक है, मतलब हाँ तो बिल्कुल बिल्कुल।
उनको भी सेलेक्ट करना है यार।
तो बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे आएंगे जो मतलब रिलेटिवली काफ़ी ईजी होंगे, तो ये ध्यान रखिए कि पहले ईजी क्वेश्चंस कर लीजिएगा।
उनको टारगेट करना है।
एक बहुत ही रामबाण तरीका मैं आपको बताना चाहता हूं जिससे आपकी सिली मिस्टेक्स अभी भी मिनिमाइज हो सकती हैं। सर सर बच्चे क्या करते हैं ना, क्वेश्चन जो होते हैं जैसे रीड कर रहे होते हैं स्क्रीन पे, तो क्या होता है पिछला क्वेश्चन भी दिमाग में होता है, आगे भी कुछ क्वेश्चन रीड किए होते हैं वो भी दिमाग में होता है, और जो चल रहा होता है ना उसको सोच लेते हैं ये तो हो ही जाएगा। जैसे कि मान लीजिए केमिकल बॉन्डिंग का कोई सवाल है या ऑप्टिक्स का कोई सवाल है, राइट, तो अगर वो सवाल वो कर रहा है, उसको दिख रहा है कि यार ऑप्टिक्स तो मुझे आता है, मैं तो कर ही लूंगा, लेंस का क्वेश्चन है, लेकिन उसने पीछे कोई सवाल देखा था मेटलर्जी का, अब उसके दिमाग में चल रहा है यार वो कैसे करूंगा मैं, इस कारण वो करंट क्वेश्चन को ठीक से पढ़ता नहीं है, उसकी प्रोडक्टिविटी खराब होती है। बेसिकली मोमेंट वाली बात है, वो इन the now जीता नहीं है और इस कारण उसकी प्रोडक्टिविटी पूरी खराब हो जाती है और सिली मिस्टेक बढ़ जाती है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिए भैया, live in the moment, focus on one question at a time. इस बात को बार बार चाहे कहीं पे लिख लीजिए, focus on one question at a time. अगर आप एक क्वेश्चन पे पूरा फोकस करेंगे तो ये मान लीजिए आपकी एक्यूरेसी लेवल ड्रास्टिकली बच्चों बढ़ जाने वाला है। अच्छा, एक चीज़ मैं आप सभी को शेयर करना चाहूँगा, सर को बताना था वैसे वो पॉइंट पर मैं बता देता हूँ। सर Telegram पे कुछ लाने वाले हैं। देखो डिस्क्रिप्शन में बच्चों Telegram हमारी जो कम्युनिटी है, हमारी जो फैमिली है, उसका लिंक दिया है, उसका हिस्सा सभी बन जाइएगा, क्योंकि कल बहुत क्रूशियल इंसाइट्स और पीडीएफ और भी बहुत कुछ Telegram पे आने वाला है बच्चों। और उस पूरे ये मान लीजिए जब से पेपर चलेंगे लगातार कुछ ना कुछ बहुत अमेजिंग आता रहेगा, और इसके बाद भी एडवांस तक भी हम बहुत कुछ लाते रहेंगे। तो Telegram का लिंक बच्चों डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसका हिस्सा आपको जरूर बनना है। सूर्य सर आप कुछ बोलना चाह रहे हैं?
मैं वही बोल रहा था सर कि कई के बार जब ज़्यादा बच्चों को स्ट्रेस होता है, जैसे आपने बताया कि इन द मोमेंट में नहीं रह पाता है, बिल्कुल सही बात है, मतलब लाइक कि क्योंकि जैसा सर ने भी बताया कि अगर मान लीजिए चार क्वेश्चन आपसे नहीं बने तो पांचवें में ऑटोमेटिकली कॉन्फिडेंस गिर जाता है आते हुए चैप्टर में भी। तो यार कुछ छोटी मोटी टेक्निक होती है सर, मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आप ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, अगर आपको फोकस में आना है तो थोड़ी बहुत आप डीप ब्रेथ्स ले सकते हो, दो तीन ब्रेथ, राइट, डीप ब्रेथ लेके सडनली छोड़ सकते हो लाइक this, ये आपको काफ़ी रिलैक्स होने में काफ़ी हेल्प करेगा। तो आप इस चीज़ को भी मतलब लाइक कर सकते हो एग्जाम के बीच में, कोई प्रॉब्लम नहीं है इस चीज़ में अगर आपको ज़्यादा स्ट्रेस होता है तो।
बच्चों फूड से रिलेटेड भी आपको मैं बताना चाहूँगा कि इस समय स्टमक बहुत सही होनी चाहिए। स्टमक अगर खराब हो जाए, क्योंकि देखियो नेचुरली स्ट्रेस के अंदर भी सर क्या होता है, हमारी स्टमक थोड़ा गड़बड़ करती है, ठीक है। अब ऐसे केस में डाइजेशन जो होती है तो हमारी वैसे ही थोड़ी सी डाउन हो जाती है। अब ऐसे का मान लीजिए आपने आज रात को कुछ भी खा लिया, कुछ भी अड़ंग बड़ंग खा लिया, कुछ फॉर एग्जाम्पल है ना, फॉर हाँ बहुत सारा आपने पनीर खा लिया है, बहुत सारे आपने छोले भटूरे खा लिए, कुछ भी इस तरह से कर लिया, या कल सुबह सुबह आपने कुछ भी खा लिया, तो यार इस समय बहुत लाइट फूड खाइए और ऐसी जगह से ही खाइए जो बहुत हाइजीनिक है, ठीक है।
मटर मटर मसल हमारा घर से एकदम
या तो घर से बना हुआ है, दैट इज़ द बेस्ट, उससे अच्छा कुछ भी नहीं है, तो घर से लेके जाइए, बेस्ट रहेगा। ऐसी स्ट्रीट फूड मत खाइएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। और अगेन जो स्लीप साइकिल का सर ऑलरेडी बता चुके हैं कि रात को सोना सही समय पे बहुत बहुत ज़रूरी है, और उसका बहुत इंपॉर्टेंट टेक्निक मैं आपको बता देता हूँ सर। फाइनली मैं टेक्निक एक बच्चों के साथ शेयर करता हूँ, वो है ब्रीदिंग टेक्निक, जिसके अंदर आपको करना क्या है, आपको आंखें बंद करनी है। एक बहुत अमेजिंग तरीका बताता हूँ सर, आप लोगों को भी शायद नहीं पता हो तो मैं बता देता हूँ। उसमें आराम से आपको सांस लेनी है धीरे धीरे, आपको फिर सांस को होल्ड करना है और फिर उससे भी धीरे आपको एक्सहेल करनी है, यानी इनहेल किया, फिर आपने उसको होल्ड किया और उससे धीरे धीरे एक्सहेल किया, आंखें बंद करके। मैं आपको गारंटी दे रहा हूं लगभग 10 टू 15 मिनट्स में आपका ये मान लीजिए आपको नींद आ जाएगी, मस्त नींद आ जाएगी आपको, ठीक है, है ना।
this is military technique actually.
अच्छा ऐसा है क्या सर? अच्छा, और दूसरी बात मैं आपको बताना चाहूंगा बच्चों कि ये जो पूरा समय है, बच्चों को सर डाउट रहता है कि क्या करें इस समय पे। पहली चीज, नई चीज को तो देखना भी मत, मैंने बोला था ना focus on your strength, right. तो फोकस जो आपने किया हुआ है उन की पॉइंट्स को लिख के देख सकते हो, है ना, रिवाइज कर सकते हो। मॉक टेस्ट का तो ये समय है ही नहीं, तो यानी जो किया हुआ है उसके बस लिख लिख के देखो एंड कीप योरसेल्फ बिजी, क्योंकि जो खाली दिमाग शैतान का घर, ये सच है, मतलब ज्यादातर के लिए ट्रुथ है, ज्यादातर का खाली दिमाग हो ही नहीं सकता। खाली दिमाग है तो वो कुछ ना कुछ थॉट्स फालतू के आएंगे, उसके अंदर कचरा आएगा। तो इस समय अपने आप को ऑक्यूपाइड रखें, बिजी रखें। दूसरी बात, कल एग्जाम से पहले खासतौर पे, जैसे पहले ही पहुंच जाएंगे सर बच्चे रिपोर्टिंग टाइम पे, तो सही समय पे पहुंच जाना, लेकिन ये नहीं कि बिल्कुल ही उल्लुओं की तरह सुबह से बैठ गए वहां पे, है ना, इतना जल्दी बैठ गए वहां पे, ठंड भी है बहुत जगह पे, तो दिक्कत हो सकती है बच्चों को, राइट। तो आप सही समय पे पहुंचो, अप्रोप्रिएट समय पहुंचो। दूसरी बात, जब तक एंट्री ना मिले, क्योंकि उससे पहले का समय सर बच्चों की एनर्जी बहुत वेस्ट होती है।
है ना, बहुत वेस्ट होती है। और कई तो वहां पे भी जाके भी सर लड़के जो है ना ताक झांक कर रहे होते हैं, ठीक है, मैन विल बी मैन वो वाली बात रहती है, है ना। तो बच्चों इस बात से ध्यान रखिए बच्चों, वहां जाके डिस्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए, ठीक है।
एग्जाम के बाद भी
एग्जाम के हॉल के अंदर भी मैंने बात, हाँ, कि बगल में कौन बैठ गया,
एग्जाम के हॉल के अंदर भी होता है इनफैक्ट, है ना। मतलब सोच के देखिए उसको करियर का ख्याल नहीं है, दो साल की तैयारी हो गई, तीन साल की तैयारी।
उसको उसको बगल में बैठी लड़की के दुपट्टे का ख्याल है।
हाँ, दुपट्टा तो सर आजकल कम ही रहता है वैसे, बट बट फिर भी हाँ, अच्छा अलाउड भी नहीं है क्या?
एग्जाम में अलाउड भी नहीं है।
अच्छा अच्छा, तो अमित सर को इस बारे में ज़्यादा नॉलेज है। तो बच्चों वही बात है कि यार डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है, कम से कम एटलीस्ट उस समय तो मत रहो बच्चों यार, उस समय तो थोड़ा ध्यान रखो अपना, कॉलेज लाइफ आने वाली है आपकी, है ना, अच्छे कॉलेज में जाना है ना, तो उस समय अपनी एनर्जी को कंजर्व रखें, अपनी एनर्जी को इधर उधर डिविएट बिल्कुल भी ना करें बच्चों। और द बेस्ट वे इज अगर आप किसी के साथ आए हैं तो you can close your eyes and wait, ठीक है, फॉर द सम टाइम, क्योंकि इस समय सराउंडिंग्स को देख के हमारी एंग्जाइटी बढ़ती है। हमें सर कई बार ऐसे ऐसे चश्मे वाले बच्चे दिखते हैं, जैसे आप भी चश्मे वाले हो वैसे, है ना, जो बहुत ही पढ़ाकू लगते हैं लेकिन होते नहीं है, है ना, लगते हैं बहुत कि अरे भाई ये कैसी तैयारी कर रहा है, ठीक है।
हाँ बिल्कुल।
तो दूसरों को देख देख के ऐसे परेशान मत हो कि अरे भाई ये तो पता नहीं क्या कर देंगे क्या कर देंगे, दूसरों को मत सोचो यार, फोकस ऑन योर गेम, आपका गेम है, आप मचा के आओगे बच्चों, आप सभी एटीपीएंस हो, आप सभी फाइटर हो, तो फुल जोश में अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो बच्चों फुल जोश में लाइक कर दो, और कॉमेंट सेक्शन में क्या लिखना है बताया था ना, आई विल डू इट, है ना। और बाकी टेलीग्राम कम्युनिटी का हिस्सा बन जाओ बच्चों, कल काफी कुछ आने वाला है। तो पूरी टीम ATP STAR Kota की तरफ से बच्चों बेस्ट विशेज, इन सारी बातों का ध्यान रखिए, सभी सर लोग ने बहुत सोच समझ के आपको सारी बातें बताई है। लव यू ऑल बच्चों, ऑल द बेस्ट.